हेलो एंड welcome. और कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों? सभी लोग बढ़िया, गुड। चलिए तो हम लोग फिर से आ गए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे Zeeshan Sir Physics पे, है ना। और हम लोगों को पता है कि JAC BOARD में अभी एग्जाम होने वाला है और JAC BOARD ने class 11 के लिए एक मॉडल सेट दिया है, ठीक है। तो आज हम लोग उस मॉडल सेट को सॉल्व करेंगे, ठीक है, है ना। एक एक करके सारे क्वेश्चन को हम लोग डील करेंगे और उसको सॉल्व करेंगे। देखिए हमारा जो सबसे पहला सवाल है कि an Indian scientist who won Nobel Prize for physics, ठीक है, वो इंडियन साइंटिस्ट जो कि फिजिक्स के लिए नोबेल प्राइज जीते हैं, ठीक है। तो देखिए बाबू ऐसा है ना कि इसमें जो वॉन में है वो सिर्फ एक ही है, ठीक है। ये जो जेसी बोस है, ठीक है, इनको वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए नॉमिनेट किया गया था लेकिन ये जीते नहीं थे। ये जो भाभा है, एम एन साहा है, ये लोग को भी नॉमिनेट किया गया है लेकिन ये लोग यहाँ पे जीते नहीं हैं। अगर नोबेल प्राइज इन फिजिक्स किसी ने जीता है तो वो है सर सीवी रमन। कौन है? Sir CV Raman. तो सीवी रमन है तो हमारा जो ऑप्शन है ये पहले वाले सवाल का उसका जवाब है वो क्या है? डी है। और आप लोग अपना जो है आंसर मैच कर लेंगे, है ना। पहले वाले सवाल का जो जवाब होगा वो सर सीवी रमन होंगे, जो कि क्या है? डी है। इसके बाद हम लोग अपने दूसरे क्वेश्चन में आते हैं। Which of the following is not a system of unit. इनमें से कौन सा सिस्टम ऑफ यूनिट नहीं है, ठीक है ना। तो देखिए ये एम के एस है, इसको हम बोलते हैं metre kilogram second system of measurement. C G S है, ये क्या कहलाता है? Centimetre gram second system of measurement. S I है standard international system of measurement. And decibel है, ये यूनिट है, यूनिट फॉर साउंड। साउंड को हम मेजर करते हैं किसमें? डेसीबेल में। तो which are the following not system of unit, तो इसमें ये सिस्टम ऑफ यूनिट नहीं है, ये सीधे यूनिट है। तो हम बोलेंगे कि डेसीबेल जो है ये वाला आंसर हमारा आंसर नंबर डी ये रॉन्ग होगा, ठीक है। यही वाला आंसर जो है it is not a system of unit. तो हम लोग सेकंड के लिए आंसर कौन सा लेंगे? डी नंबर, ठीक है। बाकी सारा जो है वो सिस्टम ऑफ यूनिट है। तीसरे में आते हैं, in SI system the fundamental units are. आपको मैंने पढ़ाया है फंडामेंटल यूनिट्स क्या है। फंडामेंटल में मीटर था, किलोग्राम था, सेकंड था, एम्पियर था, केल्विन था, मोल था, कैंडेला था, है ना। बाकी और कहीं पे देखेंगे अगर आप तो यहाँ पे आपको कूलम नजर आ रहा है, यहाँ पे न्यूटन नजर आ रहा है, ठीक है। तो हर जगह यहाँ पे आपको फ्लक्स नजर आ रहा है और ये सब जो है ये सब फंडामेंटल यूनिट्स में नहीं आते हैं। तो हमारा तीसरा का जो जवाब होगा वो होगा ए, ऑप्शन नंबर ए, ये हमारा थर्ड सवाल का जवाब है, ठीक है। मतलब ये जो है ये हमारा फंडामेंटल यूनिट्स है, ठीक है।
फिर आगे बढ़ते हैं। फंडामेंटल यूनिट्स में आप लोग को मैंने पढ़ाया था ना, सात पढ़ाए थे, मीटर पढ़ाए थे, किलोग्राम पढ़ाए थे, सेकंड पढ़ाए थे, एम्पियर पढ़ाए थे, केल्विन पढ़ाए थे, मोल पढ़ाए थे, कैंडेला पढ़ाए थे, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज भी पढ़ाए थे हम आप लोगों को, ठीक है। क्या क्या पढ़ाए थे, मास पढ़ाए थे, किलोग्राम पढ़ाए थे, टाइम था, करंट था, टेम्परेचर था, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस था, ल्यूमिनस इंटेंसिटी थी। तो ये सारी चीजें हमने बताई थी कि ये फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है और उसका जो यूनिट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फंडामेंटल यूनिट्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब सारे आसान आसान सवाल हैं, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो सवाल है ना, ये वाला सवाल बच्चे काफी अच्छा है, इस सवाल को हम लोग बनाएंगे, ठीक है। ये सवाल जो है हम लोगों का ये काफी अच्छा सवाल है, तो हम लोग इसको बनाते हैं अभी और देखते हैं कि ये कैसे बनेगा, ठीक है। हम लोग को बोलता है कि a vehicle travel half the distance with speed v1। एक गाड़ी है जो कि v1 speed से आधा डिस्टेंस ट्रेवल किया है and half with speed v2, और v2 speed से बाकी आधा डिस्टेंस ट्रेवल किया है, देन एवरेज स्पीड, ठीक है। अब देखिए हम लोग फंस कहाँ जाते हैं बच्चों, है ना, हम लोग फंसते जो है उस चीज पे हम लोग ध्यान देते हैं, ठीक है। हम लोग सोचते हैं एवरेज स्पीड बोला है तो ऐसा करते हैं कि एवरेज स्पीड निकालने के लिए हम लोग करेंगे क्या, दोनों के स्पीड को जोड़ते हैं और जोड़ करके टू से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि हम लोगों को बचपन से एवरेज निकालने के लिए ऐसा ही सिखाया गया है। लेकिन ये हमारा सबसे गलत मेथड है एवरेज स्पीड निकालने के लिए, ठीक है। ये मेथड हमारे लिए सही नहीं है। आप ये मेथड से आंसर निकालेंगे आपका आंसर हर बार रॉन्ग आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग को आखिर एवरेज स्पीड में करना क्या है, तो एवरेज स्पीड जब आपको पढ़ाया गया होगा ना, जब मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कि एवरेज स्पीड होता है, तो एवरेज स्पीड के लिए मैंने एक फॉर्मूला छोटा सा बताया था कि बाबू ये हमेशा होगा टोटल डिस्टेंस कवर्ड। क्या होगा, total distance covered, total distance covered by total time taken, total time taken, ठीक है। ये हमने आपको बताया था कि total distance covered by total time taken, ये हमारे लिए फॉर्मूला है। तो बस सिंपल सा एक चीज एक इसमें मैंने बोला था कि एवरेज स्पीड जो है आप इस तरह से कुछ लिखिए कि टोटल डिस्टेंस कवर्ड है S one plus S two और टोटल टाइम टेकन है, मान लेते हैं कि T one plus T two. तो ये कुछ याद आया होगा आप लोगों को इस तरह से कि हाँ टोटल स्पीड क्या है, टोटल एवरेज स्पीड क्या है, total distance covered by total time taken. इसमें क्या है कि हमने मान लिया है कि कोई बॉडी है यहां पे और ये बॉडी जो है, ठीक है, यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक इसने S1 distance travel किया T1 time में, एंड then इसने S2 distance travel किया है T2 time में, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा S1 plus S2 और टोटल टाइम कितना हो जाएगा T1 plus T2। तो ये हमने क्या किया है, एक फॉर्मूला लगा के रखा है और इस तरह के क्वेश्चन बनाने के लिए हमको यही फॉर्मूला ही चाहिए, इसी फॉर्मूला से बनेगा। अगर हम लोग एवरेज स्पीड के लिए ये फॉर्मूला नहीं लगाएंगे तो ये हमारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। अब देखिए, अब क्वेश्चन पे आइए, क्या बोलता है कि a vehicle travel half of the distance with speed v1, जो भी डिस्टेंस दिया है उसका आधा v1 speed से। तो मान लेते हैं कि एक व्हीकल है जिसने टोटल s distance travel किया है, टोटल कितना s distance इसने ट्रेवल किया है। तो अब अगर आपसे बोला जाए कि इस s का आधा बताइए, ठीक है, s का आधा मतलब S1 का वैल्यू, तो ये क्या होगा s by two हो जाएगा, half of the total distance s by two ना बोलेंगे। और इसको कितने स्पीड से ट्रैवल किया है, तो इसको स्पीड दिया गया है आपको v1, इसका स्पीड कितना दिया गया है v1। इसके बाद फिर बोलता है कि बचा हुआ जो हाफ है वो कितने स्पीड से v2, तो बचा हुआ हाफ क्या हो जाएगा, अब s by two, distance कितना जाएगा S2 का वैल्यू s by two, और ये कितने स्पीड से ट्रैवल किया है, इसको इसने ट्रैवल किया है v2 speed से। किसके स्पीड से, v2 के स्पीड से। हम लोगों को निकालना है यहां पे एवरेज स्पीड। अब आप बोलेंगे कि सर, अब आप बोलेंगे यहां पे कि सर ऐसा है कि हम लोग के पास तो टाइम है ही नहीं, लेकिन ये फॉर्मूला में टाइम दिया गया है, हाँ या ना? आप यही बात बोलेंगे ना कि सर हमारे पास तो टाइम है ही नहीं और इस फॉर्मूला में टाइम दिया गया है। तो हम लोग जानते हैं, हमने एक पढ़ा है फॉर्मूला, क्या पढ़ा है कि speed is equal to distance by time होता है। तो टाइम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, time is equal to distance by speed हो जाएगा। तो हमको यहां से यहां तक का डिस्टेंस दिया है, कितना दिया है, यहां से यहां तक डिस्टेंस s by two है। तो टी वन टाइम अगर आपसे हम पूछेंगे तो आप क्या बोलेंगे, sir distance s by two है और स्पीड कितनी है, v one है। इसी तरह से टी टू टाइम क्या लिखेंगे कि sir distance s by two है और स्पीड कितनी है, v to है। तो हमने यहां पे टी वन टी टू निकाल लिया, एस वन एस टू पता है पहले से, क्या हमारा अब आंसर नहीं बनेगा? अब ये हमारा आंसर बहुत ही आसानी से आ जाएगा, ठीक है। क्या होगा, ये हमारा आंसर अब आसानी से आ जाएगा। अब हम लोग देखते हैं ये आसानी से ये आंसर कैसे आता है, ठीक है। आइए देख लेते हैं तब यहां पे हम लोग।
एवरेज, ठीक है, एवरेज स्पीड है, एवरेज स्पीड, इसके लिए हमारे पास जो फॉर्मूला है ये है S one plus S two divided by T one plus T two. अब एस वन का value S by two plus S two का भी वैल्यू कितना, एस बाई टू, ठीक है, whole divided by T one का वैल्यू हमने कितना निकाला, तो हमने टी वन का वैल्यू निकाल दिया S by two V one और प्लस टी टू का वैल्यू हमने कितना निकाला कि S by two V two. कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, ठीक है, ये आ गया। अब आप इसको कैलकुलेट कर लेंगे, जब आप इसको जोड़ेंगे तो ये आपको क्या मिलेगा, average speed this is equal to S by two plus S by two, ये तो आ जाएगा एस, इन दोनों जगह से एस बाई टू को कॉमन ले लीजिए, ले लेते हैं एस बाई टू को कॉमन, क्या बच जाएगा one by V one plus one by V two, ये एस और ये एस कट जाएगा, ये टू ऊपर चला जाएगा, तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा two divided by one by V one plus one by V two, ठीक है। अब एलसीएम ले लीजिए, जैसे ही आप एलसीएम लेंगे आपको एवरेज स्पीड मिल जाएगा। क्या आ जाएगा एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड आ जाएगा हम लोगों का टू डिवाइडेड बाई एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा V two plus V one divided by V one into V two, V one into V two ऊपर चला जाएगा तो ये आ जाएगा two V one V two divided by V one plus V two, और ये होगा हमारा answer two V one V two by V one plus V two, ठीक है। तो अब इसमें अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन कौन सा है हमारा, तो ऑप्शन नंबर सी सही जा रहा है। कौन सा ऑप्शन सही जा रहा है, ऑप्शन नंबर सी जो है ये हमारे लिए क्या है, ये सही है, two V one V two by V one plus V two, ठीक है। ये इतनी चीजें समझ में आई आप लोगों को। तो जब भी एवरेज स्पीड से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा ना, यही फॉर्मूला याद रखना है। कौन सा, S one plus S two by T one plus T two. ये फॉर्मूला याद नहीं रखेंगे तो हमारा जो क्वेश्चन होगा वो रॉन्ग हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन सही नहीं बनेगा। देखिए तो अगर ये फॉर्मूला बना के निकालते तो हम लोग कौन वाला ऑप्शन मारते, पहला मारते। और देखिए जो रॉन्ग ऑप्शन, एक चीज और हम आपको हमेशा बताएं, जो रॉन्ग ऑप्शन होता है ना मैक्सिमम केस में वो पहली नंबर पर दे दिया जाता है, तो यहाँ पे पहले नंबर पर दे देता और आप जैसे मारते वैसे वो रॉन्ग हो जाता, ठीक है। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखना है हम लोगों को, ठीक है ना। जो भी सॉल्यूशन होगा आप चाहें तो सारे सॉल्यूशन को कॉपी कर सकते हैं, समझ सकते हैं, अपने से बना सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारे पास अगला सवाल, ठीक है। Which of the following can be used to describe how fast an object is moving along with the direction of motion at given instant of time? देखिए इस क्वेश्चन को समझिए क्या है। बोलता है इसमें से कौन सा चीज को हम लोग यूज करेंगे डिस्क्राइब करने के लिए कि ये ब-, इससे ये पता चले कि कितना तेजी से मूव कर रहा है और डायरेक्शन भी है, मतलब मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है, हाँ या ना? मतलब मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों हो गया तो क्या हो गया, ये वेक्टर क्वांटिटी आ गया। अब जैसे ही वेक्टर आया तो स्पीड स्पीड तो कैंसिल आउट हो गया, मतलब बी और सी जो है ये दोनों हमारे पास ऑप्शन नहीं बचा अब, क्योंकि speed is a scalar quantity, speed is a scalar quantity. तो अब अगर मेरे पास मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन है, मतलब क्वांटिटी वेक्टर है, मतलब वेलोसिटी होगा। और दूसरा बात यहां पे दे दिया है एट एनी इंस्टेंट, तो यहां पे इंस्टेंट का बात हो रहा है, एक छोटे से टाइम का बात हो रहा है। और जब भी इंस्टेंट का बात होता है ना बच्चों, तो इंस्टेंट जो होता है ये क्या होता है, इंस्टेंटेनियस कहलाता है। क्या कहलाता है, इंस्टेंटेनियस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है आपका, इस क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या होगा, ए होगा। ठीक है, कोई दिक्कत है यहां पे? मुझे तो नहीं लगता है। Instantaneous velocity, velocity is a vector quantity, magnitude भी होगा, डायरेक्शन होगा, और इंस्टेंटेनियस एक छोटा सा टाइम, बहुत छोटे से क्षण के लिए आएगा, तो ये क्या कहलाएगा, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कहलाएगा। ठीक है, आप लोग अपना आंसर सुधार लेंगे, आपको जो आंसर दिया गया है इधर उधर कहीं कहीं से, उसमें कुछ कुछ आंसर्स रॉन्ग भी हैं। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा जो सवाल है वो है maximum range of a projectile. Projectile का जो मैक्सिमम रेंज है वो क्या होगा, कब होगा। ठीक है, तो आप लोगों को मैंने पढ़ाया है, क्या है, सबसे पहले समझिए कि ये मैक्सिमम रेंज क्या बताया है आप लोगों को, है ना। मान लीजिए एक बॉडी, इस बॉडी को उठा के हमने यहां से यहां तक फेंका है, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल है, ठीक है ना। अब यहां से लेकर के ये दूरी जो है, इस दूरी को हम रेंज बोलते हैं। ये यहाँ पे किसी एंगल पे हमने इसे फेंका है you velocity से, और ये एंगल हमने कितना मान लिया है, थीटा मान लिया है। ठीक है, तो आपको मैंने बताया है कि ये जो हॉरिजॉन्टल रेंज होता है, ये आर का वैल्यू होता है u square sine two theta divided by g. क्या होता है, ये जनरल एक्सप्रेशन है, r equal to U square sine two theta by g. अब हमको बोल रहा है कि ये जो रेंज है ये मैक्सिमम होना चाहिए, मतलब आर का वैल्यू मैक्सिमम होना चाहिए। तो आर मैक्सिमम कब होगा, r will be maximum, r का वैल्यू मैक्सिमम कब होगा, जब साइन टू थीटा का वैल्यू मैक्सिमम हो जाए।
हाँ या ना? जब साइन टू थीटा मैक्सिमम हो जाएंगे तो आर भी क्या होगा, मैक्सिमम हो जाएगा। और साइन टू थीटा का मैक्सिमम वैल्यू कितना बच्चों, वन, हाँ या ना? मतलब यहां पे आर का मैक्सिमम वैल्यू कितना, आर का मैक्सिमम वैल्यू हमको मिलेगा U square divided by G. अब कितने एंगल पे आएगा सर, तो सिंपल सा बात है, ये sine two theta equal to one, ये कहां पे आएगा, साइन नाइंटी पे आएगा। साइन नाइंटी पे वैल्यू वन होता है ना, मतलब कि टू थीटा का वैल्यू कितना है, नाइंटी डिग्री, हाँ या ना? मतलब थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा, नाइंटी डिग्री डिवाइडेड बाई टू, मतलब कितना आ गया, थीटा इक्वल टू 45 डिग्री। तो अगर आप देखेंगे तो आपके पास कोई ऑप्शन है, आर मैक्सिमम क्या है, you square by जी, तो you square by जी आ गया है, और थीटा कितना है, 45 डिग्री। तो यहां पे भी हमारा जो ऑप्शन है ये ऑप्शन ए सही होगा। आर का वैल्यू, आर मैक्सिमम कितना होगा, U square by G when theta is 45 degree. R maximum is equal to, यहां पे इक्वल टू लिखने भूल गए हैं लगता है लोग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए। ये क्वेश्चन तो समझ में आया आप लोगों को, है ना। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे की चीजों को लेते हैं, ठीक है। देखिए, अब body travels along a circumference of a circle, ठीक है। अब हम लोग यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के क्वेश्चन में आ गए हैं, ठीक है। बोलता है कि एक बॉडी है जो कि ट्रैवल कर रहा है along the circumference of a circle of radius 2 metre with linear velocity 6 metre per second, ठीक है। तो क्या है ना कि यहां पे ये हमने एक सर्कुलर पाथ ले लिया, ठीक है। क्या है ये हमारा एक सर्कुलर पाथ है। सर्कुलर पाथ है तो इसका सेंटर भी होगा, इसका सेंटर हमने ये मान लिया। ये है इसका रेडियस are. ये बॉडी है जो कि इस सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है, ठीक है ना। और कितने लीनियर वेलोसिटी से, 6 मीटर पर सेकेंड। अब मन में ये चलता है कि सर जब ये बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है तो लीनियर वेलोसिटी कहां से आ गया, ठीक है। तो याद रखना एक बात, अगर बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है तो उसके पास दो तरह की वेलोसिटी होगी। ये मैंने बार-बार बताया आप लोगों को। एक क्या बताया है, एक बताया है कि लीनियर वेलोसिटी होगी और एक एंगुलर वेलोसिटी होगी, हाँ या ना। अब सर कैसे पता चलेगा, तो मैंने आपको बोला था धागा में एक पत्थर बांधिए और उस पत्थर को इस तरह से घुमाइए और घुमाते घुमाते जब आप छोड़ेंगे तो जिस डायरेक्शन में धागा उस टाइम लीनियर वेलोसिटी होगा वो पत्थर उसी डायरेक्शन में मूव कर रहा होगा। मान लीजिए ऐसे लेके आ रहे, यहां पे आया, यहां पे छोड़े तो ये इधर जाएगा। मान लीजिए इधर से ऐसे आ रहे, इधर लाके छोड़े तो इधर छोड़ेंगे तो ये इधर जाएगा, जाएगा ना, ठीक है। तो जब भी बॉडी सर्कुलर पाथ में होगी तो वो क्या होगा, वहां पे वहां पे दो तरह की वेलोसिटी होगी, एक एंगुलर वेलोसिटी होगी और एक लीनियर वेलोसिटी होगी। तो सर लीनियर वेलोसिटी कैसे निकालेंगे? तो अभी तुरंत मैंने बताया कि जहां पे छोड़ेंगे मतलब ये जो टेंजेंट होगा, ये टेंजेंट आपको लीनियर वेलोसिटी का डायरेक्शन बताएगा। टेंजेंट क्या करेगा? लीनियर वेलोसिटी का डायरेक्शन बताएगा। तो हम लोग जानते हैं कि v इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा इंटू आर। आपको v का वैल्यू क्वेश्चन में दिया गया है, v का वैल्यू कितना दिया गया है, v का वैल्यू कितना है, सिक्स मीटर पर सेकेंड है, हाँ या ना, सिक्स मीटर पर सेकेंड। और r का वैल्यू भी आपको दिया गया है, r कितना दिया गया है, r आपको टू मीटर दिया गया है। तो हमको ओमेगा निकालना है, ओमेगा क्या हो जाएगा, v divided by r। v बोले तो कितना है बच्चों, सिक्स, और r बोले तो कितना है, टू। डिवाइड कर देंगे, क्या आ जाएगा ये, थ्री रेडियन पर सेकेंड। ठीक है, है कोई ऑप्शन? हाँ है, ऑप्शन नंबर बी। तो यहां पे ऑप्शन नंबर बी जो है ये क्वेश्चन नंबर सेवन का सही है, थ्री रेडियन पर सेकेंड। ठीक है, अब आगे अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम लोग। ठीक है ना, अगला सवाल देखते हैं कि क्या है। ठीक है, अगला सवाल तो बहुत ही आसान है। अगला सवाल आपसे पूछा गया है acceleration is which type of physical quantity. तो एक्सेलरेशन के पास मैग्नीट्यूड भी होता है, डायरेक्शन भी होता है, और ये वेक्टर रूल ऑफ अलजेब्रा को फॉलो भी करता है। ठीक है ना, तो एक्सेलरेशन क्या है, एक्सेलरेशन एक वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है, एक्सेलरेशन क्या है, acceleration is a vector quantity. ठीक है, इसके बाद इसके आगे के सवाल में आते हैं हम लोग। ठीक है, हम लोगों को ये एक सवाल दिया गया है। ठीक है, बोलता है कि a student studies some equation. एक स्टूडेंट को दिया गया है कुछ इक्वेशन पढ़ने के लिए। यहां पे दिया गया है पावर जो है ये वर्क बाय टाइम है। पावर क्या है, वर्क बाय टाइम है। ठीक है, वर्क स्केलर है, टाइम स्केलर है। ठीक है, जिसका सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है उसको स्केलर बोलते हैं। तो यहां पे एक स्केलर क्वांटिटी मिला है हम लोगों को पावर। दूसरा हम लोगों को दिया गया है force is equal to mass into acceleration, है ना। इसके बाद तीसरा हम लोगों को दिया गया है velocity is equal to displacement by time. क्या दिया गया है, velocity equal to displacement by time. बोलता है how many vector quantities are contained in the equations. ठीक है, ये सवाल थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्टेड है। ठीक है, बोल रहा है कि इन इक्वेशंस में कितने वेक्टर क्वांटिटी हैं। अगर आप अलग-अलग वेक्टर क्वांटिटी करके लेंगे तो फोर्स को अलग बोलेंगे, एक्सेलरेशन को अलग बोलेंगे, वेलोसिटी को अलग बोलेंगे, डिस्प्लेसमेंट को अलग बोलेंगे। तो इस हिसाब से आप जो आंसर होगा वो चार बोलेंगे।
लेकिन यहाँ पे चार नहीं, यहाँ पे आंसर दो होगा, क्योंकि ये जो फोर्स है ये हमने स्केलर और एक वेक्टर के प्रोडक्ट से बनाया है, तो फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी हमने यहाँ पे बना दिया है। उसी तरह से वेलोसिटी जो है ये वेक्टर और स्केलर यहाँ पे दो हमने यूज किया है, तो वेलोसिटी भी क्या है यहाँ पे एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। तो इस आंसर के लिए जो है क्वेश्चन के हिसाब से थोड़ा कंफ्लिक्ट बनता है, लेकिन हम लोग क्या बोल रहे हैं कि ये फोर्स को बनाने के लिए हमने एक वेक्टर यूज किया है, वेलोसिटी को बनाने के लिए एक वेक्टर यूज किया है, तो हम यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ आंसर्स होगा ये क्या होगा, बी होगा, मतलब दो होगा, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है ना, इसके बाद है to shake off water from wet cloth, it is common to give it sudden jerk, in doing so we are taking advantage of. हाँ ये क्वेश्चन अच्छा है। देखिए क्या होता है ना, अरे अभी अभी तो कपड़ा वपड़ा धोते हैं हम लोग कभी कभार, हाँ या ना, नहाना धोना होता है कभी कभार, तो कपड़ा वपड़ा भी धुलाता है, धुलाता है कि नहीं धुलाता है, धुलाता है। तो होता क्या है कि हम लोग कपड़ा धोने के बाद उसको ऐसे करके झाड़ते हैं, ठीक है, इस तरह से सडन जर्क देते हैं। कभी सोचे सडन जर्क से क्या होता है, तो यहाँ पे न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ काम करता है। क्या बोलता है न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ? कोई भी बॉडी अपने इनिशियल कंडीशन में रहेगा, ठीक है ना, अपने इनिशियल कंडीशन में अगर कोई चेंज आ रहा है तो वो उसको क्या करेगा, अपोज करेगा, मतलब इनर्शिया का कॉन्सेप्ट आएगा। तो अब जब पानी जो है उस वेट क्लोथ्स में है, ठीक है, जो जो क्लोथ है वो भींगा हुआ है, उसमें क्या है, पानी है। अब जब पानी है, जब हम उसमें झटका दे रहे हैं तो पानी क्या चाहेगा, हम जो है वहीं पे रह जाएं, अपने जगह को नहीं छोड़ें। तो पानी अपने जगह को नहीं छोड़ेगा और कपड़ा अपना जगह को छोड़ेगा, जिसकी वजह से पानी क्या होगा, उस कपड़े से निकल जाएगा। तो यहां पे हम लोग क्या करते हैं, Newton's first law of motion को हम लोग यहाँ पे, मतलब इनर्शिया के कॉन्सेप्ट को हम लोग यूज करते हैं। किसके कॉन्सेप्ट को यूज करते हैं, इनर्शिया के कॉन्सेप्ट को हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए इसके बाद क्या है ना, why we experience recoil in gun after firing a bullet. जब हम लोग बंदूक से गोली चला देते हैं तो फिर रिकॉइल क्यों होता है, मतलब हमारा कंधा पीछे झटका क्यों खाता है। तो इसका तो सबसे आसान सवाल यही था कि सर ऐसा है कि every action has equal and opposite reaction, हर एक एक्शन का इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन होता है। आप गोली चलाए तो एक्शन हुआ, इसका रिएक्ट, गोली आगे निकल के गया तो इसका रिएक्शन होगा, और रिएक्शन होगा तो मतलब बॉडी क्या होगा, पीछे की तरफ आएगा। इसका सही आंसर यही होना था कि ये न्यूटन्स का थर्ड लॉ है, न्यूटन्स के थर्ड लॉ को फॉलो करता है, every action has equal and opposite reaction. यहाँ पे हम लोग को कुछ अलग-अलग ऑप्शंस दिए गए हैं। यहाँ पे हमको बोला गया है because the bullet has small linear momentum, because the bullet has large linear momentum, because the bullet has zero linear momentum, none of the above.
ठीक है, नन ऑफ द अबव। तो हमारे हिसाब से जो भी आंसर आएगा ये यहां पे क्या आ जाएगा, नन ऑफ द अबव आएगा। ठीक है, हम लोग नन ऑफ द अबव को बोलेंगे कि ये क्या है, ये करेक्ट आंसर है, क्योंकि वहां पे यही चीज चलता है। यहाँ पे हमको ये चीज, ये चीज जो है ना, ये सब लाइन ये हमको ये नहीं बता रहा है because the bullet has small linear momentum या बुलेट हैज लार्ज लीनियर मोमेंटम, इन सब चीज के वजह से ये क्या है पीछे आता है, ये हमको पता नहीं है। ठीक है ना, हमको न्यूटन्स के थर्ड लॉ के बारे में पता है कि every action has equal and opposite reaction, तो हर एक एक्शन का इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन होता है। तो इस वजह से हम इसका आंसर जो बोल रहे हैं वो क्या है, वो नन ऑफ द अबव है। ठीक है, next, a mass of a body is 2 KG. एक बॉडी है, इसका मास कितना दिया गया है, 2 केजी। बोला गया है कि इसका वेट क्या होगा, तो वेट तो आप जानते हैं बच्चों, वेट क्या होता है, m इंटू जी होता है। M बोले तो कितना, 2, g बोले तो कितना, 9.8। जब आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा 19.6 न्यूटन। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन नंबर 12 है, क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर क्या होगा, 19.6 न्यूटन। ठीक है, इसके बाद इसके आगे क्वेश्चन में आते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को भी, क्या बोलता है ये क्वेश्चन। बोलता है आप पैसेंजर, एक पैसेंजर है in a moving bus thrown forward when the bus is suddenly stopped. आप लोग तो बस में चलते ही है, इससे ज्यादा अच्छा तो आपको एग्जांपल मिलेगा ही नहीं। ठीक है, जब बस जा रहा था जा रहा था जा रहा था, अचानक से ब्रेक मारा, हम आ, आगे बाहर आ गए। होता है कि नहीं होता है? तो आखिर क्यों होता है? तो ये आपको इनर्शिया के वजह से होता है। और इनर्शिया का कॉन्सेप्ट कौन देता है? तो न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ देता है। कौन देता है इनर्शिया का कॉन्सेप्ट? न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ। तो क्वेश्चन नंबर 13 जो है इसका आंसर भी क्या होगा, ए होगा। जो क्यों, क्यों ऐसा हो रहा है? इनर्शिया, हमने पढ़ा इनर्शिया तीन वजह से होता है, तीन तरह का होता है। एक इनर्शिया ऑफ रेस्ट होता है, एक इनर्शिया ऑफ मोशन होता है, एक इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन होता है। अब जब हम रुके हैं, अचानक से बस चल पड़ा तो हम पीछे जाते हैं ना, तो इनर्शिया क्या करता है, इनिशियल कंडीशन में जो चेंज हो रहा है वो उसको क्या करता है, अपोज करता है। इनर्शिया क्या करता है, इनिशियल कंडीशन में जो भी चेंजेस हो रहे हैं उसको वो अपोज करता है। अब हम जा रहे थे, आगे जा रहे थे, बस जा रहा था, अचानक से ब्रेक मारा तो मेरा बॉडी क्या बोलेगा, नहीं हमको आगे ही जाना है, क्योंकि हमको अपने होने वाले, मेरे में जो चेंज हो रहा है हम उसको क्या करेंगे, अपोज करेंगे। और अपोज करेंगे तो कैसे अपोज करेंगे, वो आगे जा करके अपोज करेंगे। तो इसका आंसर क्या होगा, न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ। ठीक है, इसके बाद इसके आगे बढ़ेंगे हम लोग। Conservation of momentum in a collision between particle can be understood. ठीक है।
हाँ, बोलता है कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम जो है, अगर कॉलिजन हो बिटवीन टू पार्टिकल, दो पार्टिकल के बीच में कॉलिजन हो गया है और कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम है, तो फिर कैसे समझ में आएगा? तो यहाँ पे हम इसको both Newton second law and third law को यूज करेंगे, ठीक है ना। न्यूटन का थर्ड लॉ क्या बोलता है? Every action has equal and opposite reaction, ठीक है, मतलब इसके हिसाब से क्या है, लीनियर मोमेंटम इज कंजर्व्ड। और यहाँ पे न्यूटन का सेकंड लॉ भी क्या बोलता है, F is equal to dp by dt, ठीक है ना। अगर कोई भी चेंजेस नहीं आ रहा है, फोर्स जीरो हो रहा है, एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, मतलब लीनियर मोमेंटम वहां पे भी क्या है, कंजर्व्ड है। तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम क्या है बिटवीन टू कॉलिजन, ये न्यूटन के second law and third law से हम लोग यहाँ पे काम कर सकते हैं, ठीक है ना। थर्ड का थर्ड लॉ क्या बोलता है, every action has equal and opposite reaction, हर एक एक्शन का इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, दो बॉडी आया आके टकराया, इक्वल अपोजिट रिएक्शन हो गया, ठीक है। तो वहां पे क्या होगा, वेलोसिटी चेंज नहीं होगी, वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है, यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का कॉन्सेप्ट यूज कर जा रहा है। उसी तरह से न्यूटन का सेकंड लॉ है, न्यूटन का सेकंड लॉ में एक्सटर्नल जो फोर्स होगा उसको हम लोग जीरो दिखाएंगे, जीरो दिखा देंगे तो लीनियर मोमेंटम फिर से कंजर्व्ड हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। 14 का आंसर डी। नेक्स्ट है, बोलता है block of mass m is placed on a flat surface, a force is applied to move it parallel to the surface, the frictional force F developed is। देखिए सबसे पहले बोलता है कि एक ब्लॉक है जिसको हम लोगों ने एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रख दिया है, तो ये हमने क्या किया, एक हॉरिजॉन्टल सरफेस लिया और इस हॉरिजॉन्टल सरफेस पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि एक ब्लॉक को लाके रख दे रहे हैं, रख दिए, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ ना कि a force is applied to move it parallel to the surface, एक फोर्स लगाए हैं जो कि इसको क्या कर रहा है, parallel to the surface move करवा रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं है, सही है। तो जब ये इधर से इधर मूव करेगा तो पक्का है कि इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में कौन काम करेगा, इसके ऑपोजिट में काम करेगा फ्रिक्शनल फोर्स, हाँ या ना। तो फ्रिक्शनल फोर्स इसके जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में काम करने लगा, ठीक है। हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं कि F is equal to जो होता है ये म्यू इंटू एन होता है, हाँ या ना, जहां पे N is normal reaction, तो पक्का है कि दो सरफेस कांटेक्ट में है तो नॉर्मल रिएक्शन होगा, और इस बॉडी के पास मास होगा तो मास के वजह से एक फोर्स लगेगा जिसे हम वेट बोलते हैं mg। तो N किसके बराबर होता है, N और mg दोनों यहाँ पे इक्वल हो जाएंगे ना। यहाँ पे बॉडी तो अपने अपने ऊपर नीचे होगा नहीं, जब अपने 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 ऊपर नीचे नहीं हो रहा मतलब नॉर्मल रिएक्शन और mg ये दोनों क्या है बच्चों, इक्वल हैं। तो हम बोल सकते हैं क्या कि फोर्स जो है ये म्यू एम जी के बराबर है, ठीक है। अब हमसे पूछा है the frictional force F develop is proportional to, अब आप ही बता दीजिए क्या square of mass of the body है, नहीं, is proportional to mass of the body है, हाँ वो तो है। F is proportional to mu भी कांस्टेंट, G भी कांस्टेंट, तो is proportional to mass of the body. तो इसका जो आंसर है क्वेश्चन नंबर 15 का ये क्या होगा, बी हो जाएगा, ठीक है।
इसके बाद in any kind of linear, in any kind of collision, Babu collision कैसा भी हो लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहेगा, ये तो आपको मैंने पहले ही बताया है। इलास्टिक हो इन इलास्टिक हो, काइनेटिक एनर्जी चेंज हो सकता है, ठीक है ना, लेकिन लीनियर मोमेंटम जो है वो काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं हो सकता है, लेकिन लीनियर मोमेंटम हमेशा कंजर्व रहेगा। आपका कॉलिजन जैसा भी हो, इलास्टिक कॉलिजन हो, इनइलास्टिक कॉलिजन हो, कॉलिजन कोई भी हो, आपका linear momentum is always conserved. तो 16 का जो आंसर होगा ये क्या होगा, ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, एम जी एच, जी बोले तो क्या घट गया, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। वाह, इसका तो आंसर आप लोग देखते के साथ ही बता देंगे, हाँ या ना। अरे पोटेंशियल एनर्जी होता है ना, potential energy is equal to M G H, M दे दिया, हाइट दे दिया, क्या बच गया, जी बच गया, जी बोले तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 17 भी हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट आते हैं 18 पे, area under force displacement diagram क्या देगा। हाँ सर ये बात बताइए क्या देगा, चलिए देखिए क्या देता है, है ना। सबसे पहले फोर्स डिस्प्लेसमेंट डायग्राम ही बना लीजिए, कोई भी एक डायग्राम बना लेते हैं हम लोग, ठीक है। इधर मान लेते हैं फोर्स है और इधर मान लेते हैं डिस्प्लेसमेंट है, और ये कोई ग्राफ इस तरह से बन गया है, ठीक है। अब इसके अंदर का आप ये एरिया निकाल सकते हैं, ठीक है ना। ये वाला एरिया जब हम निकालेंगे, ठीक है, तो ये ट्रायंगल दिख रहा है ना, मान लीजिए ए बी सी, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा, area of triangle A B C क्या बोलेंगे आप सर, हाफ बेस बोले तो ए बी, हाइट बोले तो B C, half base into height. तो अब निकालिए area of triangle is equal to half base बोले तो ए बी, ए बी बोले तो डिस्टेंस, डिस्टेंस के लिए यूनिट क्या होता है, मीटर, बीसी, बीसी बोले तो फोर्स, और फोर्स के लिए यूनिट क्या होता है, न्यूटन। तो आपको यहां पे फाइनली यूनिट क्या मिल गया, न्यूटन मीटर मिल गया। और newton metre is unit for क्या चीज के लिए यूनिट है, ये यूनिट है वर्क डन के लिए। तो ये आपको क्या प्रोवाइड करेगा, एरिया, एरिया आपको प्रोवाइड करेगा वर्क डन। तो हमारे लिए क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर क्या होगा, सी। एरिया जो होगा वो हमको area under force displacement graph, ये हमको हमेशा क्या देगा, वर्क डन देगा, ठीक है। समझ में आ रहा है बात? Area under force displacement diagram क्या देगा, ऑलवेज हम लोगों को वर्क डन देगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने इस टॉपिक को और भी डिस्कस किया है, है ना। ये टॉपिक जो हम लोग डिस्कस किए हैं ना, यहाँ पे कुछ चीजें आपको हम समझाते हैं, ठीक है। आपने दो तरह का मोशन पढ़ा होगा, एक को बोलते हैं लीनियर मोशन और एक को बोलते हैं रोटेशनल मोशन। बोलते हैं क्या? हाँ बोलते तो हैं सर। तो लीनियर मोशन और रोटेशनल मोशन में समझिए कि क्या-क्या है। आप लीनियर मोशन में लीनियर डिस्प्लेसमेंट पढ़ते हैं जिसको एस से लिखते हैं। हम रोटेशनल मोशन में एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पढ़ते हैं जिसको थीटा से लिखते हैं। हम लीनियर मोशन में लीनियर वेलोसिटी पढ़ते हैं, हम रोटेशनल मोशन में एंगुलर वेलोसिटी पढ़ते हैं, ठीक है। हम लीनियर मोशन में लीनियर एक्सेलरेशन पढ़ते हैं और हम रोटेशनल मोशन में एंगुलर एक्सेलरेशन पढ़ते हैं। और इसमें एक रिलेशन भी होता है, v equal to omega into R होता है, a equal to alpha into R होता है, ठीक है। मतलब लीनियर एंगुलर में ये रिलेशन है, ठीक है। लीनियर मोशन में हम लोग लीनियर मोमेंटम पढ़ते हैं जो कि मास इंटू वेलोसिटी होता है। रोटेशनल में एंगुलर मोमेंटम पढ़ते हैं जो कि mass into velocity into radius होता है, ठीक है ना। इसको हम लोग और भी लिखते हैं, L is equal to R into P भी लिखते हैं, मतलब रेडियस इंटू लीनियर मोमेंटम भी दिखते हैं, ठीक है। हम लोग जिस तरह से फोर्स पढ़ते हैं, है ना, उसी तरह से हम लोग यहां पे क्या पढ़ते हैं, टॉर्क पढ़ते हैं। फोर्स के लिए क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। अभी हम आपको बताएंगे कि टॉर्क के लिए क्या होगा, है ना। हम लोग लीनियर मोशन में, लीनियर मोशन में हम लोग और रोटेशनल मोशन में फिर दो चीज, हम लोग लीनियर मोशन में जब मास पढ़ते हैं ना, तो यहां पे हम लोग उसी के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ते हैं, ठीक है। तो अब देखिए ये जो फोर्स है ना, फोर्स मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, ठीक है। और जैसे हम टॉर्क में आते हैं, टॉर्क क्या होता है, ये टॉर्क जो है ये रोटेशनल एनालॉग है। किसका रोटेशनल एनालॉग है? फोर्स का। मतलब जो काम लीनियर मोशन में फोर्स करेगा वही काम लीनियर मोशन में कौन, रोटेशनल मोशन में कौन करेगा? टॉर्क करेगा। याद रखना है, जो काम लीनियर मोशन में लीनियर मोमेंटम करेगा वही काम रोटेशनल मोशन में कौन करता है? एंगुलर मोमेंटम करता है, ठीक है। समझ में आ रहा है बात? जो काम लीनियर मोशन में लीनियर मोमेंटम करेगा, रोटेशनल में एंगुलर करेगा। जो काम लीनियर मोमेंटम में फोर्स करेगा वही काम कौन करेगा? टॉर्क करेगा। जब वही काम करेगा तो काम करवा के देखते हैं, तो फोर्स क्या होता है? मास इंटू एक्सेलरेशन। अब देखिए जो काम लीनियर मोशन में मास करता है रोटेशनल में कौन करता है? मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हैं इसको, आई से डिनोट करते हैं। किस चीज से डिनोट करते हैं? आई से। तो मास के जगह क्या यूज करेंगे? आई। और लीनियर मोमेंटम के लीनियर एक्सेलरेशन के जगह क्या यूज करेंगे? एंगुलर एक्सेलरेशन यूज करेंगे। समझ में आ रहा है ये सब बात? ठीक है। तो जो काम लीनियर मोशन में फोर्स करेगा रोटेशनल मोशन में कौन करेगा? टॉर्क करेगा। तो हमसे पूछा गया है torque acting on a body is rotational analogue of. Torque जो है ये किसका रोटेशनल एनालॉग है? मतलब टॉर्क जो है ये किसके जगह पे काम कर रहा है? फोर्स में कौन है जिसके जगह पे टॉर्क काम कर रहा है? तो आप लोग क्या बोलेंगे?
कि लीनियर मोशन में क्या है? फोर्स है, और फोर्स के जगह पे कौन काम कर रहा है? रोटेशनल मोशन में टॉर्क। तो ये हमारा क्या होगा answer? Force. Torque acting on a body is rotational analogue of force. समझ में आया बात? इसी तरह से पूछ देता है कि एंगुलर मोमेंटम किसका रोटेशनल एनालॉग है, क्या बोलेंगे? लीनियर मोमेंटम का। पूछ देता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसका रोटेशनल एनालॉग है, क्या बोलेंगे? मास का रोटेशनल एनालॉग है। एक क्वेश्चन और जो बहुत आता है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया का यूनिट बताइए, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का यूनिट बताइए, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए फॉर्मूला होता है एम इंटू आर स्क्वायर, मान लीजिए, हाँ या ना, ठीक है। तो मास के लिए केजी और डिस्टेंस के लिए मीटर, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया की यूनिट क्या हो जाएगी? KG metre square. ये क्वेश्चन तो हमको लगता है बहुत फेवरेट है, बहुत ही आता है ये क्वेश्चन, ठीक है। आगे बढ़ें, ये क्वेश्चन समझ में आया ना? रोटेशनल एनालॉग बोलने का मतलब ही यही है कि लीनियर में जो काम कर रहा है उसके जगह पे रोटेशनल में हम लोग किसको काम करवा रहे हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20। 20 भी देखिए तो कुछ मिलता ही जुलता है क्या? Which of the following quantity represented by product of moment of inertia and angular acceleration? Moment of inertia मतलब I, angular acceleration मतलब अल्फा। आई किसके जगह यूज करते हैं? मास। अल्फा किसके जगह यूज करते हैं? एक्सेलरेशन। तो m इंटू ए क्या होता है? फोर्स। तो I into अल्फा क्या होगा? टॉर्क। क्या बोलेंगे आंसर इसका? इसका आंसर बोलेंगे 20 नंबर में बी, जो कि आंसर होगा टॉर्क। अब आसानी से आंसर निकल गया ना, कैसा? ठीक है, ये दोनों को याद रख लीजिए। मोमेंट ऑफ इनर्शिया है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसके जगह पे? मास के जगह पे यूज हो रहा है। एंगुलर एक्सेलरेशन के जगह पे क्या यूज हो रहा है? लीनियर एक्सेलरेशन हो रहा है, तो वही लगाए और आंसर को हम लोग निकाल लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, if a body is rotating about an axis passing through its center, then its angular momentum is, is directed along. Okay, ये क्वेश्चन ठीक है, हाँ देखते हैं। बोलता है कि एक बॉडी है जो कि अपने एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है। एक बॉडी है, ये इसका एक्सिस है, अपने एक्सिस के अबाउट क्या कर रहा है? रोटेट कर रहा है। एंगुलर मोमेंटम का बात हो रहा है, सबसे पहले लिख लीजिए लीनियर मोमेंटम क्या होता है? मास इनटू वेलोसिटी। तो जब आप ये लिखेंगे ना तो आपको एंगुलर मोमेंटम लिखने में आसानी हो जाएगा। क्या लिखेंगे एंगुलर मोमेंटम को? मास क्या है, मास की जगह moment of inertia into velocity की जगह क्या लिखेंगे? एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है। तो अब ये क्या आ गया? Angular velocity L equal to I into omega. ये ओमेगा जो है ना, ये हमेशा एक्सिस ऑफ रोटेशन के अलोंग काम करता है। एंगुलर एंगुलर वेलोसिटी ये हमेशा किधर काम करेगा? हमेशा एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट काम करेगा। मतलब कि एंगुलर मोमेंटम का भी डायरेक्शन क्या होगा? जो ओमेगा का होगा। ये वेक्टर, ये भी वेक्टर, हाँ या ना? तो जो ओमेगा का डायरेक्शन होगा वही एंगुलर sorry moment of inertia क्या है, एंगुलर मोमेंटम का भी वही डायरेक्शन होगा, ठीक है। तो यहां पे ओमेगा जो है ये अबाउट एक्सिस ऑफ रोटेशन काम करता है, तो इसका आंसर क्या लिखेंगे हम लोग, डी लिखेंगे। डी बोले तो एक्सिस ऑफ रोटेशन, ठीक है। जो ओमेगा का डायरेक्शन वही एंगुलर मोमेंटम का भी डायरेक्शन, याद रखना ये बात। जो वेलोसिटी का डायरेक्शन वही लीनियर मोमेंटम का भी डायरेक्शन, पढ़े हैं ना ये बात, पढ़ाया गया आप लोगों को कि लीनियर वेलोसिटी का जो डायरेक्शन वही लीनियर मोमेंटम का भी डायरेक्शन, तो जो एंगुलर वेलोसिटी का डायरेक्शन वही एंगुलर मोमेंटम का भी डायरेक्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं। Escape speed of a body on the surface of planet does not depends on. हाँ, एस्केप स्पीड जो है ये किस चीज पे डिपेंड नहीं करता। आपने पढ़ा होगा escape velocity is equal to under root two G into R E, हाँ या ना? कौन नहीं आ रहा है? ये जो जी निकाले हैं ये तो मास ऑफ प्लैनेट के हेल्प से ही निकाले हैं, ठीक है। यहां पे अगर आप देखेंगे तो ये मास ऑफ द बॉडी के ऊपर, ये जो भी बॉडी है, आप दो केजी का, दस केजी का, पांच सौ केजी का, कुछ भी केजी का बॉडी ले लीजिए, सारे बॉडी को एस्केप स्पीड सेम देना पड़ेगा। मतलब ये मास ऑफ द बॉडी के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। सर ऐसा कैसे? ये v equal to under root two G, small G बोले तो capital G into M E by R E square into R E, ठीक है। अब देखिए क्या ये मास ऑफ प्लैनेट पे डिपेंड कर रहा? हाँ, मास ऑफ अर्थ पे डिपेंड कर रहा। क्या ये रेडियस ऑफ प्लैनेट पे डिपेंड कर रहा? हाँ, ये रेडियस ऑफ प्लैनेट पे डिपेंड कर रहा। क्या ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी पे डिपेंड कर रहा? हाँ, ये इस पे भी डिपेंड कर रहा है। लेकिन क्या ये मास ऑफ द बॉडी के ऊपर डिपेंड कर रहा? हम जो यहाँ पे अर्थ के सरफेस पे हैं और अर्थ के सरफेस से इस बॉडी को हम अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर फेंकना चाह रहे हैं, तो ये जो वेलोसिटी है ये वेलोसिटी इस बॉडी के मास के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। और इसी को हम क्या बोलते हैं? एस्केप वेलोसिटी। इस वेलोसिटी क्या बोलते हैं? एस्केप वेलोसिटी बोलते हैं, ठीक है ना। आते हैं थोड़ा सा और आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है acceleration due to gravity on the earth surface. Acceleration due to gravity earth surface में कहां पे क्या होगा? मैंने आपको बताया है कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है ना ये मैक्सिमम एट पोल होता है एंड मिनिमम एट इक्वेटर होता है। मतलब पोल पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू मैक्सिमम रहेगा और मिनिमम कहां पे रहेगा? इक्वेटर पे। तो ये क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। याद रखना ये सब आंसर है ना। पोल समझते हैं ना, पोल जो टॉप में होता है वो पोल, ठीक है, और इधर बॉटम में पोल, और इधर जो इस तरह से होता है इसको क्या बोलते हैं? इक्वेटर, ठीक है। तो इक्वेटर थोड़ा ज्यादा चौड़ा है और पोल पे थोड़ा चिपटा है, जिसके वजह से ये जो maximum acceleration due to gravity है ये मैक्सिमम पोल पे होता है और मिनिमम कहां पे होता है? इक्वेटर पे होता है। तो इसका आंसर हम लोग 23 का क्या लिखेंगे बच्चों? ए। 23 का आंसर हमारा हो जाएगा ए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और, ठीक है, escape velocity of a body depends on mass.
as. ये आपको थोड़ा सा कुछ ऑप्शन में कुछ यहाँ पे गलती लिखा गया है, ठीक है। ये ऑप्शन में ये इस तरह ये ऑप्शन नहीं है। Escape velocity of a body depends on mass as m का पावर जीरो, m का पावर वन, m का पावर टू एंड m का पावर थ्री है। ये सही ऑप्शन लिखाया हुआ है। ये जो आपको ऑप्शन लिख के दिया गया है, ये लगता है कि जो हमारे लिखने वाले थे उन्होंने कुछ गलती कर दी है, ठीक है। तो आपको क्या है, escape velocity of a body depends upon mass as. तो अभी तुरंत मैंने आपको बताया क्या एस्केप वेलोसिटी मास के ऊपर डिपेंड करता है, मास ऑफ द बॉडी पे डिपेंड करता है। हम इस मार्कर को फेंके या अपने आप को उठा के फेंक दे, हमको क्या करना है, एस्केप वेलोसिटी सेम देनी है, हाँ या ना। तो ये इंडिपेंडेंट ऑफ मास होता है। तो इसके लिए हम आंसर क्या लिखेंगे, ए, एम का पावर जीरो मतलब मास का पावर जीरो, और कभी से कभी पावर जीरो बोले तो वन, ठीक है। तो ये क्या है, ये मास ऑफ द बॉडी के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है ना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 में आते हैं। हाइड्रोलिक ब्रेक्स वर्क्स ऑन, ये सब तो आप लोगों को तो हम रटवा दिए होंगे, है कि नहीं। हाइड्रोलिक ब्रेक किस पे काम करता है, Pascal's law of transmission of pressure, हाँ या ना। हाइड्रोलिक ब्रेक किस पे काम करता है, Pascal's law of transmission of pressure. तो डायरेक्ट याद रखना ये सब आंसर को, ठीक है। पास्कल्स का लॉ पता है ना क्या बोलता है कि एक जगह प्रेशर बढ़ाएंगे तो ये प्रेशर बराबरी से हर तरफ, लिक्विड में भी हर तरफ और वॉल ऑफ द कंटेनर में भी क्या होगा, हर तरफ बराबरी से ट्रांसमिट होगा, हाँ या ना। आप लोग को बताया गया था कि मान लीजिए कुछ इस तरह का कोई एक कंटेनर है, है ना, मान लेते हैं इस कंटेनर में इधर भी पिस्टन है और इधर भी पिस्टन है, ठीक है ना। ये आपको हाइड्रोलिक लिफ्ट का कॉन्सेप्ट दिखा रहे हैं जहां पे हम लोग Pascal pressure, transmission of pressure का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। यहां पे फोर्स इंक्रीज करेंगे ना तो ये एरिया बड़ा होने की वजह से यहां का फोर्स इंक्रीज होगा, ठीक है। मत, ये मत, मतलब यहां पे बोलने का ये है कि हाइड्रोलिक ब्रेक भी इसी कॉन्सेप्ट पे काम करता है। हम हल्का सा ब्रेक लगाते हैं, गाड़ी तुरंत रुक जाता है ना, मतलब वहां पे बड़ा ब्रेक लग रहा है, मतलब ज्यादा फोर्स लग रहा है। तो ज्यादा फोर्स आखिर लग कैसे रहा है, due to transmission of pressure, Pascal's law of transmission of pressure के हेल्प से लग रहा है, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो क्या होगा, बी होगा। नेक्स्ट हम लोग इसके बाद वाले में आएंगे। A body is falling freely in viscous medium. आपको तो ये सब क्वेश्चन तो आप लोग गर्दा उड़ा देंगे, है कि नहीं। आपको बताए थे कि बाबू हम लोग नहा रहे नहा रहे नहा रहे, अचानक से कभी कभी नहाते ही हम लोग, अचानक से क्या हुआ ना कि साबुन उछला और जाके चुबुक से गिर गया बाल्टी में, और उसके बाद वो एक कांस्टेंट वेलोसिटी गेन कर लेता है। बताया था ना मैंने आप लोगों को कि जब भी आप देखेंगे पानी में कोई चीज गिरा, उसे गिरने के बाद वो कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे जाना स्टार्ट करता है, ठीक है। तो a body falling freely in a viscous liquid, finally it falls with constant velocity, उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी बच्चों, कांस्टेंट हो जाएगी। समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं? मान लीजिए कि हमारे पास ये एक कंटेनर है, ठीक है ना, और इस कंटेनर में हम लोगों ने क्या रखा है, लिक्विड को रख दिया है। इस कंटेनर में क्या रखा हुआ है, लिक्विड रखा हुआ है। ये बॉडी आके गिरा और अब ये बॉडी यहां से एक कांस्टेंट वेलोसिटी एक्वायर करेगी, ठीक है, जिसको आप लोग टर्मिनल वेलोसिटी भी बोलते हैं, ठीक है। और इसको ये कांस्टेंट वेलोसिटी है, जब ये बॉडी फॉल कर रहा होगा तो ये कांस्टेंट वेलोसिटी को गेन करेगा किसी भी विस्कस मीडियम में। इसके आगे बढ़ते हैं, इसके बाद वाले क्वेश्चन में देखते हैं विस्कस फोर्स डिपेंड्स अपॉन। आपको मैंने ये भी बताया था कि विस्कस फोर्स क्या-क्या चीजों पे डिपेंड करता है, बताएं कि नहीं बताए हैं? मैंने पढ़ाया था कि F is directly proportional to velocity gradient dV by dx। मैंने आपको बताया था F is directly proportional to area of contact between the two layers, हाँ या ना। मान लीजिए कि ये दो लेयर है हमारे पास लिक्विड का, एक लेयर ये है और एक लेयर ये है। इसकी वेलोसिटी मान लेते हैं हम लोग कि v प्लस dv है और इसकी वेलोसिटी क्या है, सिर्फ v है, तो इसकी वेलोसिटी तो थोड़ी ज्यादा है और यहां से यहां के बीच की जो दूरी है इस दूरी को हमने बोल दिया था dx और एरिया ऑफ कांटेक्ट को बोल दिया था क्या, a। तो अगर आपसे पूछे कि रिलेटिव वेलोसिटी क्या होगी तो आप बोलेंगे ना सर इसकी ज्यादा इसकी कम है, ठीक है। तो और इधर पीछे की तरफ एक फोर्स लगता है जिस फोर्स को हम विस्कस फोर्स या फिर विस्कस ड्रैग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विस्कस फोर्स या फिर विस्कस ड्रैग। तो ये फोर्स इधर है, वेलोसिटी इधर है, तो फोर्स जो है ये वेलोसिटी ग्रेडियंट के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और एरिया के भी। और जब इन दोनों को कंबाइन करते हैं तो F is proportional to minus A into dV by dx हो जाता है। प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाते हैं तो हम लोग को मिलता है minus eta A into dV by dx, जहां पे ईटा को हम क्या बोलते हैं, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, जो कि नेचर ऑफ लिक्विड की जानकारी देता है। तो ये वेलोसिटी ग्रेडियंट पे भी डिपेंड किया, नेचर ऑफ लिक्विड पे भी और एरिया पे भी। मतलब ये क्या चीज पे डिपेंड नहीं करता है, वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। इसके आगे क्वेश्चन में बढ़ेंगे हम लोग। Velocity up to which flow of liquid, flow of liquid remains streamlined, ठीक है, above which it becomes turbulent. अरे ये सब तो डायरेक्ट लिखाया हुआ है नोट्स में क्वेश्चन, कैसा है ना, मैंने आपको नोट में नोट करके लिखाया है कि the velocity up to which flow of liquid remains streamlined and above which it becomes turbulent is critical velocity. Critical velocity के ऊपर जैसे ही हम लोग जाते हैं, ठीक है, क्रिटिकल वेलोसिटी के ऊपर जैसे ही हम लोग पहुंचते हैं तो हमारा क्या हो जाता है, जो फ्लो वो टर्बुलेंट हो जाता है, और उसके नीचे जब हम लोग रहते हैं तो फ्लो हमारा क्या रहता है, स्ट्रीम लाइन रहता है। हाँ या ना।
आगे बढ़ा जाए, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29 बोलता है steel wire is loaded by 2 KG weight, if radius of wire is double then its extension will be. देखिए क्या है, हाँ या ना, ठीक है, समझते हैं। बोलता है कि एक स्टील वायर है, ठीक है, एक स्टील वायर है, है ना। इस स्टील वायर का मान लीजिए कि रेडियस आर है और लेंथ कितना है, एल है, ठीक है। अगर हम आपसे पूछ दें इसका इनिशियल वॉल्यूम क्या है तो आप क्या बोलेंगे, sir pi R square into L, यही बोलेंगे। इसके बाद क्या बोला है, इसके ऊपर हम लोग एक लोड लगाए हैं 2 केजी का, ठीक है। इस वजह से रेडियस जो है वो डबल हो गया है। इसके ऊपर हमने लोड लगाया है 2 केजी का, तो रेडियस क्या हो गया है, डबल हो गया है, ठीक है। कोई बात नहीं, रेडियस डबल होने दीजिए, ठीक है। तो मतलब अब जो रेडियस है ये कितना हो गया है, टू आर है। लेकिन बाबू रेडियस जैसे डबल होगा तो इसका लेंथ चेंज कर जाएगा, कर जाएगा ना, ठीक है। अगर हम आपसे पूछ दें कि बताइए फाइनल वॉल्यूम क्या होगा, तो आप क्या बोलेंगे, sir pi into four, sorry pi into two R square into जो लेंथ है, लेंथ कितना, एल डैश। तो फाइनल वॉल्यूम कितना हो जा रहा है, four pi R square into L dash. इस चीज में इसको यहां से यहां लाने में एक ही चीज चेंज नहीं होता है और वो है वॉल्यूम। मतलब जितना वॉल्यूम इनिशियल होगा उतना ही वॉल्यूम फाइनल भी रहेगा, ठीक है। वॉल्यूम खींचने, खींचने से और इस दबा देने से वॉल्यूम में चेंजेस नहीं आएंगे। तो यहां पे इनिशियल वॉल्यूम जो है और फाइनल वॉल्यूम जो है ये दोनों क्या होगा, सेम होगा। इनिशियल वॉल्यूम आपका कितना है, इनिशियल वॉल्यूम है pi R square into L और फाइनल वॉल्यूम कितना है, four pi R square into L dash. ये पाई और पाई कट गया, आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट गया, फोर को नीचे ले आएंगे। जैसे ही फोर को नीचे लेकर के आएंगे एल डैश इक्वल टू कितना हो जाएगा, एल डैश हो जाएगा एल बाई फोर। मतलब क्या हो गया, then extension will becomes one fourth, मतलब वो जो रॉड है, जो वायर है, वो वन फोर्थ से कम हो जाएगा, हाँ या ना, कम होगा ना। रेडियस जैसे दबाएंगे तो रेडियस चौड़ा होगा, रेडियस बढ़ेगा, और रेडियस जब बढ़ेगा तो लेंथ ऑटोमेटिकली है क्या होगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये 29 नंबर क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट 30 पे आते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन समझेंगे क्या है, है ना।
बोलता है कि a best ideal black body, इस बेस्ट आइडियल ब्लैक बॉडी क्या है? Lamp of charcoal heated with high temperature. देखिए चारकोल से बना हुआ लैंप हाई टेम्परेचर पे जब आप उसको हीट करेंगे तो वहां पे ग्रेफाइट का फॉर्मेशन होगा, और ग्रेफाइट, ग्रेफाइट के फॉर्मेशन के वजह से क्या होता है ना, लाइट निकलेगा, तो वो perfectly black body, ideal black body नहीं होगा। तो सर ये ब्लैक बॉडी क्या होता है? तो ब्लैक बॉडी हम लोग उस बॉडी को बोलते हैं जिस बॉडी में लाइट इंटर कर जाए तो वो वहां से निकल ही नहीं सके, ठीक है। तो हम लोग क्या किए ना, एक बॉडी लिए, इसमें एक छोटा सा होल कर दिए और अंदर में पूरा डार्क कर दिए, ठीक है। और जैसे अब लाइट यहां पे घुसना स्टार्ट किया, अब ये रिफ्लेक्ट अंदर में ही करते रह जाएगा और ये बॉडी इसको यहां से बाहर निकलने देगा ही नहीं, कोई जगह ही नहीं रहेगा इसके पास बाहर निकलने का। इस तरह के बॉडी को हम बोलते हैं परफेक्टली ब्लैक बॉडी या आइडियल ब्लैक बॉडी, ठीक है। तो पहला वाला ऑप्शन तो हमारा फेल हो गया कि lamp of charcoal heated to high temperature. तो इसमें क्या होगा ना, जब भी आप चारकोल के लैंप को हाई टेम्परेचर पे हीट करेंगे वो ग्रेफाइट का फॉर्मेशन करेगा और ग्रेफाइट से लाइट इमिट कर जाता है बाहर। अगर बाहर निकल गया तो फिर तो वो परफेक्ट ब्लैक बॉडी हुआ नहीं। दूसरा, metal coated with black dye, ठीक है। देखिए metal coated with black dye, ठीक है, होता क्या है कि जब फ्लोरेसेंट लाइट मारते हैं ना, तो ये जो metal coated with black dye है ये भी ऐसे तो नहीं करता है, लेकिन फ्लोरेसेंट लाइट मारने से ये जो मेटल है ना वो क्या करता है कि वो भी लाइट को थोड़ा इमिट होने दे देता है, ठीक है, थोड़ा ही लेकिन देता है, तो इसी वजह से ये भी नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद है glass surface coated with coal tar. इससे ग्लास सरफेस है, ग्लास सरफेस है तो ऐसे ही वो लाइट को इमिट होने देगा ही, वहां से लाइट रिफ्लेक्ट बैक हो सकते हैं। यहाँ पे hollow enclosure black and inside and having small hole. देखिए मैंने बनाया ना, एक स्मॉल होल बनाया है, अंदर में पूरा ब्लैक रखा है, ठीक है, और इसके वजह से लाइट अंदर जा रहा, अंदर में ही रिफ्लेक्ट हो रहा, रिफ्लेक्ट हो रहा, रिफ्लेक्ट हो रहा और ये फंस जा रहा। और इसी तरह के बॉडी को हम क्या बोलते हैं, ब्लैक बॉडी। ये अपने से लाइट को बाहर की तरफ नहीं आने देगा, रिफ्लेक्ट नहीं होने देगा, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा थर्टी का हम लोग का वो क्या होगा, डी होगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट अगले सवाल में आते हैं। The translational kinetic energy of a gas molecule at temperature T for one mole of gas. आप लोग को मैंने बताया है कि ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी, ये काइनेटिक एनर्जी ये क्या था, ये था three by two into R T. हाँ क्या ये पढ़े हैं, आपको अभी याद भी आएगा कैसे। आपको मैंने बताया था कि आर को हम लोग क्या लिखते हैं, के इंटू एन ए लिखते हैं, जहां पे के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है और टी एन ए क्या है, के क्या है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, और एन ए क्या है, एवोगाड्रोस नंबर है। तो मोनो एटॉमिक गैस के लिए कि जो काइनेटिक एनर्जी है ये कितना होता है, three by two R T. तो यहाँ पे जो 31 का जो ऑप्शन है ये ऑप्शन ए हमारा सही होगा। ठीक है, आप इस आर को के इंटू एन ए भी लिख सकते हैं, के बोले तो Boltzmann constant and N A बोले तो एवोगाड्रोस नंबर। ठीक है, नेक्स्ट है बच्चों हमारा question number 32, which of the following parameter does not characterize thermodynamic state of a matter? हाँ ठीक है, देखिए मैंने आपको पढ़ाया थर्मोडायनामिक स्टेट मतलब थर्मोडायनामिक कंडीशन। वॉल्यूम हमको किसी भी सिस्टम का कंडीशन बताता है, प्रेशर बताता है, टेम्परेचर बताता है, लेकिन वर्क जो है ना ये हमको थर्मोडायनामिकल स्टेट नहीं बताता है। किसी भी सिस्टम का थर्मोडायनामिकल स्टेट ये हमको वर्क से पता नहीं चलेगा। वॉल्यूम से PV equal to nRT पढ़े हैं ना, सिंपल सा चीज क्या पढ़े हैं, PV is equal to nRT, ideal gas equation. Pressure change, volume change, temperature change, कुछ भी चेंज हो सकता है, और इसी चीज को हम थर्मोडायनामिक स्टेट बोलते हैं, क्योंकि यही हमारा कंडीशन, हमारे थर्मोडायनामिक प्रोसेस का कंडीशन क्या करता है, बताता है। ठीक है, तो यहां पे प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर तीनों आ गया, वर्क नहीं है, मतलब वर्क क्या हो जाएगा, ये नॉट कैरेक्टराइज्ड है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 देखेंगे, बहुत अच्छा और बहुत आसान क्वेश्चन है। ठीक है, समझते हैं कि ये क्वेश्चन आखिर बोलना क्या चाह रहा है। बोलता है heat cannot by itself flows from body at lower temperature to body at higher temperature. Is this statement a consequence of? हाँ, हीट जो है ना ये लोअर टेम्परेचर बॉडी से हायर टेम्परेचर बॉडी पे अपने आप फ्लो नहीं करेगा। ठीक है, क्या है, हीट जो है ये लोअर टेम्परेचर, कम टेम्परेचर वाले बॉडी से हाई टेम्परेचर वाले बॉडी पे अपने आप फ्लो नहीं करेगा। ठीक है, ये कौन सा था, Kelvin Planck's and Clausius statement था ना, और ये किसमें आता है, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में आता है। किसमें आता है ये, second law of thermodynamics. Zeroth law क्या बोलता है, टेम्परेचर की जानकारी देता है। फर्स्ट लॉ क्या है, law of conservation of energy है। और सेकेंड लॉ क्या बोलता है कि हम कभी भी लो टेम्परेचर के बॉडी से हाई टेम्परेचर के बॉडी पे हीट का अपने आप ट्रांसफर नहीं करा सकते। हाँ, हाई टेम्परेचर बॉडी से लो टेम्परेचर अपने आप आ जाएगा, लेकिन लो से हाई की तरफ अपने आप ट्रांसफर नहीं करा देते। अगर ऐसा होने लगता ना तो एनर्जी की दुनिया में कमी नहीं होती। ठीक है, तो सेकेंड लॉ है ये, कौन सा लॉ है, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास।
And heat engine has an efficiency of one by six. एक हीट इंजन है जिसकी इफिशियंसी कितनी है, one by six. When temperature of sink is reduced by 62 degree Celsius its efficiency is double. जब इसका जो टेम्परेचर है सिंक का उसको 62 डिग्री सेल्सियस से हम लोगों ने माइनस कर दिया है तो वो कितना हो गया है, इफिशियंसी उसकी डबल हो गई है। टेम्परेचर ऑफ सोर्स बताना है कि सोर्स का टेम्परेचर क्या होगा, बताइए। पहले ये समझिए हीट इंजन में क्या होता है। हीट इंजन में एक होंगे सोर्स और ये हमेशा हाई टेम्परेचर पे रहेगा, ठीक है। हाई टेम्परेचर क्या होगा सोर्स का, हमेशा हाई, ठीक है। और एक होंगे सिंक, क्या होंगे बच्चों, सिंक, ये हमेशा लो टेम्परेचर पे रहेगा, ठीक है। और यहां सिंक से सोर्स की तरफ हम मूव करेंगे, यहां पे होगा वर्किंग सब्सटेंस। ये हाई टेम्परेचर, ये लो टेम्परेचर, हीट इधर से इधर फ्लो करेगा हाई से लो की तरफ, और यही हीट के वजह से हम लोग कुछ वर्क डन भी यहां पे करवा लेंगे। हमको जो बोला गया है कि ये यही हीट इंजन है, बस सिंपल सा समझिए ये क्या है, हीट इंजन है। और हीट इंजन की जो इफिशियंसी होती है ये one by T one minus T two होता है, sorry one by T two minus T one होता है। क्या होता है, one by T one minus one, one minus T two by T one होता है। क्या होता है ये, one minus T two by T one होता है। जहां पे टी टू क्या है, ये सिंक का टेम्परेचर है जो कि लो है, और टी वन क्या है, ये सोर्स का टेम्परेचर है जो कि कितना है, टी वन है, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन हमारे लिए आसान हो गया। बोलता है कि इफिशियंसी वन बाई सिक्स है, ठीक है, this equal to one minus T two by T one, कोई दिक्कत नहीं है। T two by T one को इधर ले आइए, वन बाई सिक्स को इधर कर दीजिए। T two by T one is equal to कितना आ जाएगा, one minus one by six. LCM ले लीजिए, सिक्स माइनस वन कितना आ जाएगा, फाइव। तो T two by T one का वैल्यू कितना आ गया, फाइव बाई सिक्स। ये T two by T one का वैल्यू आया है, इसको अभी यहां पे लगा के रखिए। अब देखिए इसके बाद दूसरा कंडीशन बोला ना कि ठीक है, when temperature of sink is reduced by 62 degree, sink के टेम्परेचर को बासठ डिग्री से माइनस कर दिए, पहले से टी टू था, अब उसे माइनस कर दिए कितने से, 62 डिग्री सेल्सियस से। इट्स एफिशिएंसी इज डबल, मतलब अब जो इफिशियंसी है कितना हो गया, टू बाई सिक्स हो गया, मतलब ये कितना आ गया, वन बाई थ्री आ गया। तो अब ये क्या मिलेगा हमको, efficiency is equal to one minus sink का टेम्परेचर अब कितना हो गया बच्चों, अब ये टेम्परेचर हो गया T two minus sixty two divided by source का टेम्परेचर में कोई भी चेंजेस नहीं है, तो इसमें हमने कोई भी चेंजेस नहीं किया। ये कितना आ गया, ये है value one by three equal to one minus, ये कितना होगा, ये हो जाएगा minus of T two by T one, और ये माइनस माइनस के क्या हो जाएगा, प्लस।
माइनस माइनस मिले क्या होगा, plus sixty two by T one, ठीक है। अब देखिए तो T two by T one का वैल्यू कितना आया, फाइव बाई सिक्स, तो ये हमको क्या मिलेगा, one by three equal to one minus five by six plus sixty two divided by T one. LCM ले लीजिए, सिक्स माइनस फाइव कितना आ जाएगा, ये फिर से वन बाई सिक्स आ जाएगा, आ जाएगा ना। तो one by three equal to one by six plus sixty two divided by T one, ठीक है। इसको इधर से इधर ले आते हैं, क्या आ जाएगा हमको मिलेगा सिक्सटी टू, हमको मिलेगा sixty two by T one is equal to कितना, one by three minus one by six. LCM लेंगे हम लोग सिक्स, ये कितना होगा, ये आ जाएगा टू और ये आ जाएगा वन। एलसीएम कितना ले रहे हैं, सिक्स ले रहे हैं ना, एलसीएम इज सिक्स, ठीक है। तो ये कितना हो गया sixty two by T one. अब ये कितना आ जा रहा है देखिए, T one is equal to sixty two into six, कितना आ गया बच्चों, टी वन का वैल्यू आ गया छह दूनी बारह, ठीक है, और छह छक छत्तीस और एक सैंतीस, थर्टी सेवन, ठीक है। ये इतना केल्विन आ गया, ठीक है ना। जब ये इतना केल्विन आ गया, डिग्री सेल्सियस में लाना है तो हम इसको क्या करेंगे, 273 से माइनस कर देंगे, तो T one is equal to कितना आ जाएगा, T one is equal to 372 minus two seventy three, जो कि कितना आ गया, 99 आ गया, ठीक है, इतना केल्विन आ गया। लेकिन हमको किसका चाहिए, हमको चाहिए सोर्स का। हाँ सोर्स का चाहिए तो 91 आ गया, ये तो हो गया खत्म। सोर्स का टेम्परेचर चाहिए तो सोर्स का कितना आ गया है, 99 आ गया है, ठीक है, 99। ये चेंज इन टेम्परेचर है, आप या तो डिग्री सेल्सियस में लिखिए या फिर केल्विन में लिखेंगे, ठीक है ना, या तो डिग्री सेल्सियस में लिखिए या फिर केल्विन में लिखिए। 372 केल्विन आया था, जिससे हम लोगों ने क्या कर दिया है, डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट कर दिया है, मतलब ये कितना आ गया है, 99 डिग्री सेल्सियस आ गया है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन नहीं समझे तो फिर से एक बार देख ले, ठीक है। क्या है ये, हमारा हीट इंजन है, सोर्स है, सिंक है, वर्किंग सब्सटेंस है। हीट यहाँ से आएगा, कुछ इधर जाएगा, कुछ इधर जाएगा। इफिशियंसी होता है one minus T two by T one, मतलब सिंक सिंक का टेम्परेचर डिवाइडेड बाय सोर्स का टेम्परेचर। इफिशियंसी लगाएं, यहाँ पे दूसरा केस में T2 जो है चेंज हो गया था, T2 का वैल्यू पुट किए, मतलब टेम्परेचर कितना 62 डिग्री से माइनस हो गया था, माइनस किए। यहाँ पे हमने T1 का वैल्यू निकाला 372 केल्विन आया, इसको डिग्री सेल्सियस में हमको चाहिए था, 273 से माइनस कर दिए, तो 273 से माइनस करने के बाद ये कितना चला आ रहा है, 99 डिग्री सेल्सियस आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। According to kinetic theory of gases at absolute zero, Babu absolute zero बोलने का मतलब होता है minus two seventy three point one five degree Celsius. क्या होता है? Minus two seventy three point one five degree Celsius. जब आप इतना टेम्परेचर पे पहुंचेंगे ना तो हर एक चीज फ्रीज कर जाएगा। फ्रीज कर जाएगा मतलब उसके में मोशन नहीं होगा, उसका मोशन खत्म हो जाएगा, ठीक है। और थर्मोडायनामिक्स का आप लोगों ने थर्ड लॉ नहीं पढ़ा है, तो थर्ड लॉ इसी के ऊपर बेस्ड है कि at absolute zero entropy of the system क्या होता है, रिमेन्स कांस्टेंट, ठीक है। मतलब वहां पे कोई भी मोशन नहीं होगा, तो मॉलिक्यूलर मोशन जो होता है वो स्टॉप हो जाता है। कहां पे? अकॉर्डिंग टू एब्सोल्यूट जीरो, ठीक है, एब्सोल्यूट जीरो पे। एब्सोल्यूट जीरो बोले तो minus two seventy three point one five degree Celsius, ठीक है। इसके बाद है a gas, in a gas sound wave is, देखिए गैस में कोई भी हो, साउंड वेव है तो उसके पार्टिकल्स हो, वेव्स हो, जो भी हो, सब लॉन्गिट्यूडनल पाथ में ट्रैवल करता है। कैसे ट्रैवल करता है? लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है ना, सीधे स्ट्रेट पाथ में इधर ये ट्रैवल करेगा, ठीक है। हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स में क्या होता है, पार्टिकल का वाइब्रेशन ऐसे, वेव का प्रोपगेशन ऐसे, लेकिन यहाँ पे पार्टिकल का वाइब्रेशन और वेव का प्रोपगेशन दोनों क्या होगा, सेम होगा। जैसे साउंड वेव है ना, ठीक है, तो क्या है, साउंड वेव है ना, साउंड वेव में क्या होता है, गैस में गैस के भी पार्टिकल्स होंगे और साउंड वेव भी आप भेजेंगे, दोनों का क्या होगा, सेम डायरेक्शन में propagation and direction of motion होगा। तो यहां पे ये सिर्फ लॉन्गिट्यूडनल होता है, क्या होता है, सिर्फ लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है। अगला सवाल है, a wave complete 20 vibration in 25 second then its frequency. Frequency मतलब एक सेकंड में कितना वाइब्रेशन, हाँ या ना, तो 2.5 सेकेंड में 20 वाइब्रेशन, एक सेकेंड में कितना, तो 20 बाई 2.5, मतलब ये कितना आ गया, काट छाट के 8, तो आंसर क्या होगा, 8 हर्ट्ज हो जाएगा। खत्म हो गया क्वेश्चन, ठीक है। 2.5 सेकेंड में 20 वाइब्रेशन हो रहा है, एक सेकेंड में कितना होगा, 8 वाइब्रेशन होगा, 8 वाइब्रेशन होगा, मतलब फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, 8 हर्ट्ज हो जाएगी। इसी के बाद क्वेश्चन नंबर 38 में आते हैं। If a pendulum oscillates 78 times in 1 minute, then frequency of that pendulum will be. एक पेंडुलम है जो कि कितना, एक मिनट में 78 ऑसिलेशन कर रहा है, इसकी फ्रीक्वेंसी बतानी है। तो सबसे पहले तो 1 मिनट, 1 मिनट में कितना ऑसिलेशन है, 78 ऑसिलेशन है, यही है ना। 1 मिनट में कितना ऑसिलेशन दे रहे हैं बच्चे लोग, 78 ऑसिलेशन दे रहे हैं। 1 मिनट मतलब 60 सेकेंड में 78 ऑसिलेशन दे रहे हैं।
ठीक है। और हमसे बोला गया कि फ्रीक्वेंसी बताइए सिंपल पेंडुलम का, मतलब एक सेकेंड में कितना ऑसिलेशन होगा, तो एक सेकेंड में कितना हो जाएगा अब आपके हिसाब से 78 डिवाइडेड बाई 60, इस वैल्यू का आप निकालेंगे तो मेरे ख्याल से 1.3 हर्ट्ज आएगा। तो क्वेश्चन नंबर 38 का आंसर क्या हो जाएगा, 1.3 हर्ट्ज। एक सेकेंड में कितना ऑसिलेशन, कितना वाइब्रेशन हो रहा है, इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 39, इसमें आ जाते हैं हम लोग। बोलता है which of the following is not essential for simple harmonic motion. इसमें से कौन सा सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए एसेंशियल नहीं है? तो बच्चों सबसे पहले तो रिस्टोरिंग फोर्स और इनर्शिया, ये दोनों तो है, इसको तो याद ही रखना कि ये दोनों है। क्या है? रिस्टोरिंग फोर्स और इनर्शिया क्या है? सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए है, इंपॉर्टेंट है। अब मैटर आता है ग्रेविटी एंड मटेरियल मीडियम के ऊपर, ठीक है। तो होता क्या है ना कि ग्रेविटी का इफेक्ट बहुत कम होता है सिंपल हार्मोनिक मोशन में। सिंपल हार्मोनिक मोशन बताया ना, to and fro motion in a straight line, हाँ या ना, to and fro motion in a straight line about a fix position such that acceleration जो होगा ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा नेगेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट के। ये तो एकदम याद रखना है सिंपल हार्मोनिक के लिए, ये वाला कंडीशन तो धुआंधार आता है एग्जाम में, हो सकता है कि आपका एग्जाम हो और वो चीज चला है, ठीक है। तो क्या है ये, acceleration is directly proportional to negative of displacement, ये चीज को याद रखना है, ठीक है। तो ग्रेविटी का इफेक्ट नहीं होता, कहीं कहीं पे आपको मटेरियल मीडियम का मे भी इफेक्ट दिख जाए, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे जो ज्यादा करेक्ट आंसर है उसको लेंगे, मतलब ग्रेविटी लेंगे। तो 39 का जो आंसर होगा ये क्या होगा बच्चों, ए होगा। और अब हम लोग लास्ट क्वेश्चन पे पहुंचेंगे जो बिल्कुल इसी से रिलेटेड, जो अभी आपको मैंने बताया। ये क्वेश्चन बोलता है, क्या बोलता है देख लीजिए एक बार। क्वेश्चन बोल रहा है कि restoring force acting on a particle executing SHM is directly proportional to displacement, inversely proportional to displacement, directed in same direction as displacement, independent of displacement. तो मैंने आपको क्या बताया, एक्सेलरेशन ये directly proportional to negative of displacement. Acceleration है मतलब F equal to ma है, मतलब force equal to mass into acceleration है, हाँ या ना। तो यहां पे ये क्या लिख सकते हैं, F is proportional to negative of displacement, मतलब फोर्स तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट है। इनवर्सली का ऑप्शन दिया है, ये नहीं है। डायरेक्टेड सेम नहीं, नेगेटिव साइन लग गया मतलब दोनों का डायरेक्शन क्या है यहाँ पे अलग अलग है। नेगेटिव साइन लग गया मतलब डायरेक्शन फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का अलग अलग है, इंडिपेंडेंट तो है ही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट। और ये आपको मॉडल सेट में ये 40 क्वेश्चन दिए गए थे, इन 40 क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया है, सॉल्व करके आप लोगों के लिए बनाया है। ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे आ गया है, अब आप लोग जो है इस वीडियो को देख सकते हैं, अपने दोस्तों को भी इसे फॉरवर्ड करें, ज्यादा से ज्यादा फॉरवर्ड करें ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों लोग इसका फायदा उठाएं, ठीक है। समझ में आ रहा है बात जो भी हम लोग बोल रहे हैं?
है ना। और लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर तो जरूर करें। अरे कभी कभी तो कुछ कुछ मौका मिलता अच्छा काम करने का, है कि नहीं? ठीक है, तो वीडियो को शेयर जरूर से करें, लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। ये क्वेश्चन ऑलमोस्ट सारे आंसर इसमें सही हैं और आपको जो आंसर दिए गए हैं उसमें कुछ गड़बड़ गड़बड़ आंसर भी है, ठीक है। तो वहां वाले आंसर को नहीं, आप लोग मोस्ट प्रोबेबली आप लोग यही सोचेंगे कि सर जो बताया है कि वो सही है, आप उसी को फॉलो करेंगे, है ना। अगर इसमें से जो क्वेश्चन आएगा, जो ऑप्शन मैंने बोला है उसी ऑप्शन को आप लोग मार करके आएंगे, ठीक है। तो ओके बच्चों, thank you, फिर मिलेंगे हम लोग अब अपने अगले वीडियो के साथ। Thank you and that's all for today.